अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, आज की वीडियो में हम चाक पर Design बनाएंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को बिना स्किप किए पूरी देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए अब हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं। ये मैंने कमीज़ को सिल लिया है, ये साइड में मैंने फ़िटिंग की सिलाई लगा ली है और ये चाक है, ये हमारी हिप लाइन है। यहाँ पर मैं पहले मार्क कर लेती हूँ, फिर इसमें एक कैंची से हम कट लगा लेंगे। और अब हम पेस्टिंग पेपर ले लेते हैं। ये मैंने पेस्टिंग पेपर लिया है ताकि मैं इसकी दोनों चाकों में, दोनों साइड की चाकों में इसमें Design बना सकूँ, इसलिए मैंने इसको एक साथ ही टू फोल्ड कर लिया है। और अब हम इसमें पिनअप कर लेते हैं। पिनअप करने से ये है जो हम इसमें Design में लाइन बनाएंगे वो हमारी लाइन जो है बिल्कुल अच्छे से बने फिनिशिंग के साथ और वो हिले नहीं। ये मैंने 1.7 इंच पर इस तरह से मार्क किया है और मार्क करने के बाद हम इसको मिला करके इस पे लाइन बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से लाइन बनाने के बाद अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं, क्योंकि हम जो इसमें Lace लगाएंगे, Design बनाएंगे वो हमारा 1.7 इंच का है Design, इसीलिए हमने इसको इस हिसाब से काटा है। क्योंकि ये मैंने दोनों साइड की चाक कर काटा था इसलिए मैं इसको बीच में से भी कट कर लेती हूँ। और अलग-अलग करने के बाद ये देखिए इस तरह का है ये। अब हम इसको इस कपड़े पर पेस्ट कर लेते हैं। पेस्ट करने के बाद साइड में थोड़ा-थोड़ा मार्जिन छोड़ करके अब हम इसको इस तरह से स्टिच लगा लेंगे। स्टिच लगाकर हम इसको तैयार कर लेते हैं। ये देखिए इसको इस तरह से तैयार करने के बाद हम बीच में निशान लगा लेते हैं और इस तरह से चौक से, क्रीज बना करके चौक से निशान लगा लेंगे। अब हम कमीज़ लेंगे और कमीज़ पर इस तरह से मार्क कर लेंगे, क्योंकि हम यहाँ पर स्टिच लगाएंगे। ये चाक वाला हिस्सा है हमारा। ये देखिए इस पर हम रफ स्टिच लगाएंगे क्योंकि हमारी ये कटिंग में चली जाएगी। इस तरह से करने के बाद हम इसको खोलकर ऐसे खोल लेंगे, एक साइड इधर एक साइड इधर करके। ये देखिए इस तरह से हम कर लेते हैं। और जो हमारा ये कट लगाया था हमने पहले, उसी जगह हम सीधी साइड में और मार्क कर लेंगे। ये हमने वहाँ पर मार्क किया है जहाँ पर हमने शुरू में कट लगाया था।
अब हम इनने जो ये तैयार किया था पेस्टिंग पेपर से, इसको हम इस तरह से रखेंगे और इसमें स्टिच लगाएंगे। पिनअप कर लेते हैं। पिनअप करने से ये, क्योंकि हमारा ये डिज़ाइन इस तरह से है तो ये हिलेगा नहीं और आसानी से लग जाएगा। जो हमने ये बाद में सिलाई लगाई है वहाँ पर हम इसको रख के पहले सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाने से ये हमारा हिलेगा नहीं और जो हमारी साइड की सिलाई है वो भी हम बहुत आसानी से इसमें लगा लेंगे। ये देखिए, जो मैंने स्टिच शुरू में लगाई थी कमीज़ में, आ, उसी जगह पर मैं यहाँ पर ये लगा रही हूँ और ये वाली स्टिच भी मैं उसी स्टिच के ऊपर लगा रही हूँ। ये लगाने से, बीच की सिलाई करने से अब हमारा जो हमें साइड में ही सिलाई करनी है ये हमारी बड़ी आराम से सिलाई लग जाएगी। जैसे हम ये चाक अपनी तैयार करेंगे इसी तरह से हम अपनी दूसरी चाक भी तैयार कर लेंगे। अब हमने सिलाई लगा ली है। अब हम इसको जो पिन है ये रिमूव कर देंगे और जो हमारा ये अंदर से कपड़ा है हम इसको इस तरह से कट कर लेंगे। ये हमने कमीज़ की सीधी साइड रख के लगाया था। अब हम इसको उल्टी साइड की तरफ पलट देंगे। ये देखिए, ये इस तरह से बन जाएगा। अब हम इसको प्रेस से जमा लेंगे। प्रेस करने के बाद इस पर हम ये अंदर की तरफ को सिलाई लगाएंगे और ये हम इस, इस पर रफ स्टिच लगाएंगे क्योंकि हम इसमें तुरपाई करेंगे और हम इसको जब तुरपाई कर लेंगे तो हम इसको ये जो एक्स्ट्रा हम ये रफ स्टिच लगा रहे हैं ये हम इसको निकाल देंगे। अब मैंने ये एक स्ट्रिप ले ली है, ये दो इंच चौड़ी है और मैंने इसको प्रेस से इस तरह से बना लिया है। दोनों साइड इसकी अंदर करने के बाद इस तरह से ये एक पट्टी तैयार कर ली है मैंने। और ये मैंने ये लेस ली है, लेस को मैं इस तरह से बीच में रखूँगी इसके और ऐसे करके यहाँ पर स्टिच लगा दूँगी।
ये देखिए, ये इस तरह से, इसीलिए मैंने इसमें दोनों तरफ से प्रेस से क्रीज बना ली थी ताकि ये हमारी लगाने में आसानी रहे और ये बिल्कुल एक साथ लगे। इस तरह से लगा करके हम दोनों जो दो पट्टियां हैं, दो लेस की पट्टियां हम ये तैयार कर लेंगे। ये देखिए, एक इस तरह से बन गई है और हम इसको ये दूसरी साइड की और ये इस तरह की। अब हम इसको इस तरह रख करके नाप के देख लेते हैं। नाप के देखने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, जो एक छोटी एक इसमें पत्ती है वो हम इसकी कट कर देंगे ताकि ये हमारा थोड़ा सा जो हिस्सा है ये अंदर जा कर के हम इसको अच्छे से इसमें सिलाई लगा दें। ये देखिए, ये मैं इसकी पत्ती कट कर देती हूँ और उधर जो इसको इस तरह से लगाएंगे और ये जो इधर वाला है उसको भी मैं एक पत्ती उसकी भी कट कर दूंगी, तो ये हमारा लगाने में आसानी रहेगी और ये बड़ी फिनिशिंग के साथ लग जाएगा। ये देखिए, ये इस तरह से रखने के बाद अब हम इसको पहले ग्लू से चिपका देंगे ताकि ये हमारी स्टिच लगाने में बहुत आसानी रहे। पहले हम इसको बिल्कुल एक सार करते हैं। ये हमारी जो पत्तियां हैं ये बिल्कुल एकदम सामने सामने आनी चाहिए। ये देखिए, ये इस तरह से अच्छे से रखने के बाद हम इसमें ये ग्लू से चिपका देंगे। चिपकाने से ये हमारी बिल्कुल भी नहीं हिलेगी और बहुत अच्छी सफाई से लग जाएगी। ये देखिए, ये इस तरह से ग्लू से चिपक गई है। अब मैं इस पर स्टिच लगा दूंगी। ये देखिए कितनी आसानी से इस पर स्टिच लग रही है। इसके लिए मैंने इस तरह की लेस ली है। आप अगर लेना चाहें आप सीधी भी ले सकते हैं। ये मुझे इस तरह की ही अच्छी लग रही थी तो मैंने ऐसी ही लेस ले ली। अब हमारा Design बनकर तैयार है। ये देखिए, ये इस तरह से बन गया है। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल पर अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और मेरा Tasmiya Creations SHORTS के नाम से चैनल है उसको भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक है। और फिर मैं आपके साथ कोई नई वीडियो नया कंटेंट लेकर आती हूँ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।